दोस्तों, अगर आप भी 6 लाख रुपए के बजट के अंदर एक सेडान क्लास में कार परचेज करने का प्लान कर रहे हैं जो कि बेस्ट सेफ्टी के लिहाज से भी हो और फीचर के लिहाज से भी, तो टाटा टिगोर का बेस वेरिएंट XE आपके लिए बहुत ही वैल्यू फॉर मनी साबित होगा। आज की इस वीडियो में हम इस कार का डिटेल एक वॉक राउंड रिव्यू करेंगे और आपको बताएंगे इस कार के अंदर आपको कौन-कौन से feature, specification, colour option, safety features से लेकर के माइलेज तक सभी डिटेल्स आज के इस वीडियो में शेयर करेंगे, ताकि अगर आप भी इस कार को परचेस करने में इंटरेस्टेड हैं तो आपको इस कार के बारे में सभी डिटेल्स मिल जाएं। तो शुरुआत करते हैं सबसे पहले इस गाड़ी के फ्रंट फीचर से। तो यहाँ पे वाइडर सी विंड स्क्रीन मिल जाती है, ट्विन मैनुअल वाइपर्स दिए गए हैं। फ्रंट से देखने में आपको टाटा टियागो और टिगोर के बीच कोई भी डिफरेंस देखने को नहीं मिलता। ये आपको पियानो ब्लैक पोर्शन मिल जाता है, यहाँ पर आपको ब्लैक इंसर्ट दिया गया है, टाटा का लोगो मिल जाता है। इसके अलावा इसकी जो ह्यूमैनिटी लाइन है क्रोम इंसर्ट के साथ दी गई है। नॉर्मल आपको हेलोजन इसके कन्वेंशनल हेडलैम्प्स मिल जाते हैं, साथ में डीआरएल वगैरह आपको नहीं दिया गया है। यहाँ पे आप देखें तो टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट दी गई है। नीचे की तरफ आते हैं तो बॉडी कलर का आपको बम्पर मिल जाता है कुछ इस तरीके से, और यहाँ पर आप देखें तो फॉग लाइट वगैरह आपको मिसिंग मिलती है। एक पियानो ब्लैक का आपको इंसर्ट दिया गया है। लोअर पोर्शन देखें तो ग्रिल का लोअर पोर्शन आपको ब्लैक मिलता है, कुछ इस तरीके का दिया गया है। और इस कार के अंदर आपको 170 mm का ग्राउंड क्लियरेंस दिया जाता है। चलिए देख लेते हैं इस कार के साइड प्रोफाइल में फीचर्स कौन-कौन से मिलते हैं। तो साइड का लुक भी आपको बिल्कुल ही बेसिक सा दिया गया है। टिगोर और टियागो में आपको यहाँ पर भी कोई डिफरेंस नहीं मिलेगा, बस पीछे का हिस्सा जो है इसका ज़्यादा लंबा है। यहाँ पर देखते हैं तो यहाँ पर आपको स्टील लिम्स मिल जाते हैं जो कि 14 इंच के प्रोफाइल के साथ आपको दिए गए हैं। यहाँ पर आप इसका प्रोफाइल भी चेक कर सकते हैं। बीच में आपको एक छोटी सी व्हील कैप मिल जाती है, व्हील कवर वगैरह प्रोवाइड नहीं किए जाते। ऊपर की तरफ आपको साइड टर्न इंडिकेटर मिल जाता है फ्रंट फेंडर के ऊपर। आउटसाइड रियर व्यू मिरर आपको ब्लैक ही दिए गए हैं। इसको आप इलेक्ट्रिकली एडजस्ट वगैरह नहीं कर पाते, सब कुछ मैनुअली आपको करना होगा। इसके अलावा दोस्तों इस कार का ए पिलर आपको बॉडी कलर का मिलता है, बी और सी पिलर भी बॉडी कलर के ही दिए गए हैं। साथ ही ब्लैक कलर के ही आपको इसके डोर हैंडल्स भी मिल जाते हैं। या फ्रंट वाला देखें और ये रियर वाला। रूफ में देखें तो यहाँ पर आपको एंटीना नहीं मिलता है, एंटीना की प्लेसमेंट की जगह दी गई है। और हाई माउंटेड स्टॉप लैंप आपको एलईडी टाइप का दिया गया है जो कि नाइट कंडीशन में बहुत ही ज़बरदस्त लुक आपको देता है। हाई माउंटेड स्टॉप लैंप आपको मिल जाता है। रियर विंड स्क्रीन आपको कुछ इस तरीके की दी गई है, प्लेन है, इधर वोकल फॉर लोकल की आपको स्टिकरिंग मिल जाती है। एक बार इस गाड़ी का कंप्लीट आप रियर प्रोफाइल यहाँ पर देख सकते हैं किस तरीके का आपको मिलता है। यहाँ पर आप देखें तो आपको टिगोर की बैजिंग मिल जाती है, बीच में टाटा का लोगो है, दोनों ही टेल लैंप्स को कनेक्ट करती हुई क्रोम की एक लाइनिंग आपको दी गई है। क्रिस्टल आपको यहाँ पर जो इसके रियर टेल लैंप्स हैं वो मिल जाते हैं, लेकिन नॉर्मल टाइप के। रियर में भी आपको रियर बम्पर है बॉडी कलर का ही दिया गया है, जिसके ऊपर अगर आप देखें तो यहाँ पर आपको क्रोम की एक लाइनिंग दी गई है। साथ ही आपको यहाँ पर रिफ्लेक्टर्स मिल जाते हैं और दो पॉइंट्स के ऊपर इसके रिवर्स पार्किंग सेंसर्स भी प्रोवाइड किए गए हैं। इस वेरिएंट के अंदर आपको दो नॉर्मल टाइप की कीज मिल जाती हैं, बिल्कुल ही बेसिक सी दी गई हैं और इसके ऊपर आपको सेंटर लॉकिंग में बटन नहीं मिलते क्योंकि इस वेरिएंट में आपको सेंटर लॉकिंग नहीं दी जाती। चलिए बात करते हैं इस कार के इंटीरियर फीचर्स की और देखते हैं कि इंटीरियर में आपको कौन-कौन से फीचर ये कार ऑफर करती है।
यहाँ पर देखें तो आपको काफ़ी ठीक ठाक डोर की ओपनिंग मिल जाती है, जिसकी वजह से आप आसानी से गाड़ी के अंदर और बाहर आ और जा सकेंगे। 90 डिग्री नहीं है, लेकिन आपको ठीक ठाक ओपनिंग यहाँ पर दी गई है। डुअल टोन का आपको इंटीरियर मिल जाता है, काफ़ी लाइट कलर का इस्तेमाल किया गया है। यहाँ पर आप कंप्लीट इंटीरियर का एक बार लेआउट चेक कर लीजिए। और बात करते हैं ड्राइवर साइड डोर से दोस्तों, तो यहाँ पर आप देखें मिरर एडजस्ट करने के लिए आपको यहाँ पर एक नॉब मिल जाती है, जिसकी हेल्प से आप मिरर एडजस्ट कर पाएंगे। इस तरफ भी है और को ड्राइवर साइड में भी। यहाँ पर देखते हैं डोर पर तो ये पियानो ब्लैक का आपको फिनिश मिल जाता है, बाकी सभी पोर्शन आपको यहाँ पर प्लास्टिक के ही फिनिश में दिया गया है। इसके अलावा इनसाइड डोर हैंडल आपको ब्लैक फिनिश में दिया जाता है। दो पावर विंडो मिल जाती हैं फ्रंट वाली। यहाँ पर आपको लॉक अनलॉक का स्विच दिया जाता है। साथ ही नीचे की तरफ आते हैं तो डोर पॉकेट्स में आपको एक बॉटल होल्डर और यूटिलिटी स्पेस प्रोवाइड किया गया है। स्पीकर का प्रोविजन भी मिल जाता है। इस वेरिएंट में कोई स्पीकर आपको नहीं दिए गए। इंटीरियर में देखते हैं तो यहाँ पर आपको side AC vents black finish में दिए गए हैं। कुछ तरीके का पियानो ब्लैक का आपको एक इंसर्ट मिल जाता है। स्टोरेज स्पेस दिया गया है। हुड रेज के लिए आपको लीवर मिलता है। नीचे देखते हैं तो यहाँ पे तीनों पैडल्स दिए गए हैं और यहाँ पे कोने में आपको एक डर्ट पैडल भी प्रोवाइड किया गया है। इस तरफ फ्यूल लिड ओपन करने के लिए आपको एक लीवर भी मिल जाता है। चलिए बात करते हैं इस गाड़ी के फीचर्स की। इंटीरियर में यहाँ पर आप देखें सबसे पहले आपको पावर स्टीयरिंग मिल जाता है डी कट शेप के अंदर। यहाँ पे पियानो ब्लैक का इंसर्ट दिया गया है और इधर की तरफ आपको कोई कंट्रोल वगैरह प्रोवाइड नहीं किए गए। बीच में टाटा का लोगो आपको मिलता है। सबसे अच्छी चीज़ ये है कि यहाँ पे आपको इसको एडजस्टमेंट ऑप्शन मिल जाता है, तो आप इसको टिल्ट वे में एडजस्ट भी कर पाएंगे।
इग्निशन के लिए आपको की स्टार्ट फंक्शन मिलता है और कुछ तरीके का आपको यहाँ पे इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर प्रोवाइड किया गया है। काफ़ी बहुत ही प्यारा लुक यहाँ पे आपको मिलता है। जहाँ पे आप साइड में देखें तो फ्यूल इंडिकेशन आपको मिलता है, टेम्परेचर गेज दिया गया है, यहाँ पे आपको आरपीएम मीटर दिया गया है, स्पीडोमीटर आपको अंदर मिल जाता है। साथ ही यहाँ पे आपको डोर ओपन है उसकी वार्निंग्स मिल जाती है, क्लॉक दी गई है, साथ ही कितने किलोमीटर कार रन है, एवरेज कितनी आ रही है, ट्रिप ए ट्रिप बी आप यहाँ पर नाप सकते हैं। बहुत सारे इंडिकेशंस आपको इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में मिलते हैं। बहुत ही प्यारा आपको यहाँ क्लस्टर दिया गया है। इसके सराउंड में भी आपको क्रोम का जो इंसर्ट है वो देखने को मिल जाएगा।
यहाँ पर देखते हैं दोस्तों तो आपको कुछ इस तरीके का इसका डैशबोर्ड का लुक मिल जाता है, जहाँ पर आपको यहाँ पर पियानो ब्लैक का एक इंसर्ट दिया गया है, बेस वेरिएंट से ही आपको मिल जाता है। इसके अलावा सेंटर में आपको ऊपर की तरफ warning hazard light switch provide किया जाता है। म्यूजिक सिस्टम वगैरह आपको नहीं मिलते। यहाँ पे आपको फ्रंट एसी वेंट्स दिए गए हैं और नीचे की तरफ आपको मैनुअल टाइप जो इसका एसी है वो प्रोवाइड किया गया है, उसके कंट्रोल्स आपको दिए जाते हैं। नीचे की तरफ आपको देखें तो ट्वेल्व we का एक चार्जिंग सॉकेट प्रोवाइड किया गया है और काफ़ी ठीक ठाक आपको यहाँ पर स्पेस भी प्रोवाइड मिल जाता है। यहाँ पर देखते हैं तो फाइव स्पीड का आपको मैनुअल ट्रांसमिशन मिलता है। बेस वेरिएंट में आपको ऑटोमेटिक नहीं दिया गया। Twin cup holder, parking brake lever with chrome tip के साथ आपको मिल जाती है। किसी प्रकार का आपको आर्मरेस्ट नहीं मिलता। यहाँ पर एक छोटा सा बॉटल होल्डर भी प्रोवाइड किया गया है। इसके अलावा ड्राइवर साइड सनवाइजर में आपको टिकट होल्डर मिल जाता है कुछ इस तरीके से। Inside rear view mirror normal है, इसमें आपको डे नाइट का एडजस्टमेंट नहीं मिलता, आपको इसको कुछ तरीके से यूज करना होगा। को ड्राइवर साइड सनवाइजर में आपको ब्लैंक रहता है, इसमें आपको सनवाइजर में वारंटी वगैरह नहीं दी गई। इसके अलावा देखते हैं तो आपको को ड्राइवर साइड में ही कोलैप्सिबल टाइप ग्रैब हैंडल भी मिल जाता है। नीचे की तरफ आते हैं, चेक करते हैं इसका ग्लोव बॉक्स। तो भाई बहुत ही बढ़िया आपको यहाँ पे ग्लोव बॉक्स मिल जाता है, लेकिन नॉर्मल टाइप का। स्पेस भी आपको डिसेंट यानी कि ठीक ठाक ही दिया गया है। कूलिंग वगैरह आपको प्रोवाइड नहीं की गई।
बात की जाए अगर सीट्स की दोस्तों तो यहाँ पे आपको फैब्रिक सीट अपहोल्स्ट्री प्रोवाइड की गई है और ये भी लाइट आपको ग्रे कलर में ही मिल जाती है। कुछ तरीके से काफ़ी परफेक्ट कुशनिंग है, ट्रायल के पैटर्न डिजाइन आपको दिए गए हैं और काफ़ी अच्छा सपोर्ट है, लॉन्ग ड्राइव वगैरह में आपको मिल जाता है। इस सीट को आप यहाँ से रिक्लाइन डिक्लाइन भी कर पाएंगे और हाइट को अप एंड डाउन नहीं मिलता, लेकिन फॉरवर्ड बैकवर्ड का आपको ऑप्शन यहाँ पर दिया गया है। इसके अलावा जो इसके हेडरेस्ट हैं दोस्तों वो भी आप एडजस्ट कर सकते हैं फ्रंट वाले। चलिए बात कर लेते हैं इस गाड़ी के रियर प्रोफाइल की और चेक करते हैं रियर में आपको कौन कौन से फीचर दिए गए हैं। तो फ्रंट की तरह ही रियर में भी आपको डुअल टोन का ही यहाँ पे कंप्लीट इंटीरियर थीम देखने को मिल जाती है। ऊपर की तरफ देखें तो यहाँ पर आपको लॉक अनलॉक के स्विच मिल जाते हैं, इनसाइड डोर हैंडल ब्लैक रखा गया है। साथ ही आपको प्रोविजन मिल जाते हैं ट्विटर के और नीचे स्पीकर्स के। डोर पैड आपको प्लास्टिक फिनिश में ही दिया गया है। रियर में आपको कोई पावर विंडो नहीं मिलती, यहाँ पे आपको मैनुअल ऑपरेशन दिया जाता है। साथ ही यहाँ पर देखें तो बॉटल होल्डर वगैरह का स्पेस और स्पीकर के जो प्रोविजन है वो प्रोवाइड किया जाता है। रियर सीट्स देखते हैं तो दोस्तों यहाँ पे आपको कुछ इतना स्पेस जो है वो रियर सीट में मिल जाता है, लेकिन यहाँ पर आपको रियर सीट के जो हेडरेस्ट हैं वो फिक्स ही दिए गए हैं। तीन हेडरेस्ट मिलते हैं, दो बड़े और बीच वाला जो है वो छोटा आपको मिलता है। यहाँ पर आपको किसी प्रकार का आर्मरेस्ट वगैरह सेकंड रो में यानी रियर सीट में प्रोवाइड नहीं किया जाता, लेकिन स्पेस आपको काफ़ी डिसेंट और काफ़ी ठीक ठाक मिल जाता है और आपको लेग रूम वगैरह भी प्रॉपर प्रोवाइड किया गया है। बीच में लेकिन आपको यहाँ पे एक ऊंचा सा हम्प दिया गया है, तो तीन लोगों को बैठने में यहाँ पे थोड़ी सी प्रॉब्लम आ सकती है। ऊपर की तरफ देखें दोनों साइडों में आपको कोलैप्सिबल टाइप के ग्रैब हैंडल्स दिए गए हैं और कुछ तरीके का आपको मिल जाते हैं और सेंटर में एक कैबिन लैंप भी प्रोवाइड किया गया है, वो भी एलईडी टाइप का एक कैबिन लैंप मिलता है, वो भी सेंटर में। अब चलिए बात कर लेते हैं इस गाड़ी के अंदर मिलने वाले बूट स्पेस की। तो दोस्तों सेडान है तो जाहिर सी बात है आपको काफ़ी अच्छा बूट स्पेस ऑफर करती है ये गाड़ी। यहाँ पर देखते हैं तो आपको कुछ इतना स्पेस जो है वो प्रोवाइड किया गया है। बात की जाए अगर लीटर्स में दोस्तों तो यहाँ पे आपको 419 लीटर्स का एक काफ़ी अच्छा बूट स्पेस प्रोवाइड किया गया है, लेकिन इस कैबिन लैंप के कैबिन के अंदर आपको कोई लैंप वगैरह प्रोवाइड नहीं मिलता। स्टेपनी टायर नीचे की तरफ दिया गया है और ये भी आपको 14 इंच के ही प्रोफाइल के साथ मिलता है स्टील रिम के साथ में। काफ़ी अच्छा बूट तो है, लेकिन यहाँ पर आपको ये पार्ट जो है वो अनकवर्ड मिलता है। तो चलिए अब बात करते हैं इस गाड़ी के इंजन स्पेसिफिकेशंस की। दोस्तों इस कार के अंदर आपको 1.2 लीटर का रेवोट्रॉन पेट्रोल इंजन दिया गया है, जो कि तीन सिलेंडर इंजन के साथ आपको मिलता है, जो कि आपको 63 किलोवाट की पावर और 113 न्यूटन मीटर का पीक टॉर्क प्रोड्यूस करने की क्षमता रखता है। टिगोर के साथ कंपनी क्लेम माइलेज की बात की जाए तो कंपनी इसके साथ आपको 20.3 kmpl का माइलेज क्लेम करती है। बात करें सेफ्टी फीचर की तो इस कार के अंदर आपको dual front air bag, ABS with EBD, corner stability control, speed alert system, seat belt reminder with buzzer और साथ ही आपको एक पंक्चर किट भी दी जाती है। इस वेरिएंट में आपको टोटल पांच कलर के ऑप्शन मिल जाते हैं, जिसमें आपको व्हाइट, सिल्वर, ग्रे, रेड और ब्लू कलर दिया जाता है। अब बात करते हैं प्राइस की, तो इस कार का एक showroom cost five lakh sixty seven thousand eight hundred ninety nine rupees है और ये ऑन रोड कॉस्ट आपको दिल्ली के अंदर करीब six lakh twenty seven thousand rupees तक जाती है। तो दोस्तों ये था डिटेल्ड वॉक राउंड रिव्यू इस गाड़ी का। आपको कैसा लगा हमें कमेंट कर जरूर बताएं। वीडियो से रिगार्डिंग अगर आपका कोई सजेशन हो या क्वेरी हो आप हमें कमेंट भी कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching Vahan Official.